असलाम अलेकुम विवर्स, वल्कम बैक टू एचे टीवी, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपनी पैकिंग और मैं किस ताना से पैकिंग करती हूँ, वो मैं आपको दे रही हूँ, वन बाई वन करके मैंने ये शिर्ट रख ली है और जिससे जितनी भी शिर्ट्स हो इतनी ही हूँ और सारी चीज़े असानी से आजाए और कम से कम स्पेस लें, स्पेस कम रखनी चाहिए क्योंकि आपको ट्रैवलिंग में चीज़े खुद ही पकड़नी होती है, तो इस तरह से मैंने सारी टी शिर्ट्स जो है फोल्ड करके अच्छे से रख दी है, और बैक मे ये स्पेस भी कम लेती है और अराम से आ जाती है, ये देख लिए आपने पैंट वगारा किस तरह से मैंने रखी है, इसके बाद जो है ये आ गई है, जो जैकिट है मेरी और ये रख रही हूँ, तो इसको मैंने इस तरह से करके बैक में रख दिया है, ये सारी स्लीव से और बच्चों की पैंट है क्योंकि छोटी होती है तो मैंने सब जगह इसको करके रबर बैंड लगा के रख आप चाहें तो इसके उपर का फोल करके भी रख सकते हैं, और ये देखें, ये इसको मैंने किते बड़े को, और काफी ये मोटा भी है, तो मैंने इसको बहुत छो किस तरहां से रख रही हूं, पैंड को सब, ये मेरी पैंड से हैं, और मेरे मिया जी की पैंड सी उपप चाह सरे हैं, मेरे सारी शिर्ट्स हैं, और आप देख सकते हैं, कि मैसे इसको इस तरहां से करके, और ये मिरे जो शलवार कमीज की zen Kea, ने जो ऐसे पिसे के रिख लग कपड़े रखूंगी एक के अंदर ही पर आप देखें ये मेरे दो बच्चो का समान है और मैं एक इतने छोटे से बैक में कितनी हसानी से सेट कर रही हूँ तो कोशिश करें आप भी कम इस स्पेस में जादा समान ले जाने के कोशिश करें जोके बच्चो की चीजें बहुत ज जादा होती है और हमें तरीके से हर चीज लेके जाने होती है और आप देख सकते हैं कुछ उमीद करती हूं आपको समझ में आया होगा जो भी मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूं कि कम जगा में हमेशा ट्राइबलिंग करें कि आपकी स्पेस कम हो क्योंकि एक तो लेकिये जानी चाहिए तागे किसी भी चीज की प्रॉब्लम ना हो उमीद कहते हूं आपको मेरे वीडियो पसंद आयोगी तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए लाहाफिस वेकिया और बाबाई